गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसे कि आप जानते हैं कि हम साम्राज्यवाद के बारे में पढ़ रहे थे और we were discussing the causes of the rise of imperialism in the eighteen nineteen century यानी साम्राज्यवाद के उदय के कारणों के बारे में हम पढ़ रहे थे। और इसमें मैंने कुछ आपको कारण बताए थे, जैसे औद्योगिक क्रांति, अतिरिक्त पूंजी, कच्चे माल की प्राप्ति के लिए, यातायात और संचार के साधनों के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। ये लास्ट पॉइंट मैंने आपको बताया था। तो इसमें ये बताया था कि किस तरह से जब means of transportation and communication बढ़ा, जैसे कि रोड से बहुत से टाउन्स कनेक्ट हो गए आपस में, बहुत सी कंट्रीज़ आपस में कनेक्ट हो गई और टेलीफोन के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से, टेलीग्राफ से क्या होता था कि संपर्क हो जाता था और फ़ोन पर ही जो है व्यापारिक जो सौदे होते थे वो निमट जाया करते थे। तो इसने भी साम्राज्यवाद में सहायता प्रदान की। इसके बाद अगला पॉइंट हम लेते हैं, वो है जनसंख्या में वृद्धि। तो देखिए 19वीं शताब्दी में यूरोप में जनसंख्या में तेज़ी से वृद्धि देखी गई। अगर इंग्लैंड की जनसंख्या की बात करें, क्योंकि इंग्लैंड से आप जानते हो कि औद्योगिक क्रांति, कृषि क्रांति की शुरुआत हुई और साम्राज्यवाद भी एक तरह से आप जो नव साम्राज्य की बात करते हैं, वो इंग्लैंड से इसकी शुरुआत हुई थी। तो 1800 ईस्वी में जो इंग्लैंड की पॉपुलेशन थी, it was one crore sixty lakh, एक करोड़ साठ लाख थी पॉपुलेशन। और सौ साल बाद की अगर हम बात करें, यानी 1900 ईस्वी में, तो यही जो जनसंख्या है ये चार करोड़ दस लाख हो गई थी। इसी प्रकार से अगर हम जर्मनी और इटली की जनसंख्या की बात करें तो दे नियरली डबल्ड, जितनी वो 1800 ईस्वी में थी 1900 में डबल से भी थोड़ी सी ज़्यादा हो गई थी। तो जनसंख्या के बढ़ने से क्या प्रभाव पड़ा? जनसंख्या की वृद्धि से क्या हुआ कि रोजगार और आवास की समस्याएँ उत्पन्न हो गई। क्योंकि देखिए ये देश है छोटे-छोटे देश, इंग्लैंड है बहुत छोटा है, आप इटली को देख लो, in comparison to Asia and African, the countries of Asia and Africa, the countries of Europe, they are comparatively smaller in size. तो आप ये देखिए इनमें आवासीय समस्या उत्पन्न होगी कि घर कैसे, मतलब जगह नहीं थी, और दूसरी बात ये कि रोजगार की समस्या उत्पन्न होगी। तो इस समस्या का एक ही हल था, वो क्या था? साम्राज्यवाद, उपनिवेशों की प्राप्ति। एशिया और दक्षिणी अफ्रीका में कई तो ऐसे प्रदेश थे जहाँ पर जनसंख्या नगण्य थी, ना, ना के बराबर थी, और वहाँ पे कच्चा माल बहुत उपलब्ध था।
तो नेचुरली यूरोपीय देश इन देशों की तरफ अट्रैक्ट हुए और उपनिवेश स्थापित करने के लिए के लिए वो चल दिए। और कुछ देश तो आपसी ईर्ष्या के कारण औपनिवेशिक होड़ में शामिल हो गए। एक दूसरे से जलन होती थी। कुछ देशों को, जैसे इंग्लैंड और फ्रांस की शत्रुता तो कोई पुरानी नहीं, मतलब कोई नई नहीं है तो बहुत पुरानी है। इंग्लैंड और फ्रांस तो जो है बहुत समय से शत्रु थे। भारत में भी आप देखो कि इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष आपने पढ़ा होगा, किस तरह से कर्नाटक के युद्धों के नाम से इसको जाना जाता है। तो जनसंख्या की जो वृद्धि है इसने भी साम्राज्यवाद को बल दिया। समझ गए ना? जनसंख्या यानी यूरोप की जनसंख्या में आश्चर्यजनक वृद्धि हुई अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में, जिसके कारण आवास की समस्या उत्पन्न हो गई, रोजगार की समस्या उत्पन्न हो गई। तो इस एक्स्ट्रा पॉपुलेशन को एडजस्ट करने के लिए उपनिवेश प्राप्ति पर बल दिया गया। अगला पॉइंट है बाजारों की आवश्यकता। ये हम पहले से ही डिस्कस करते आ रहे हैं। There was a need of markets. इसका कारण क्या था कि the European market was already saturated. कहने का अर्थ यह है कि मैंने आपको बताया था कि औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल, स्विट्जरलैंड, ठीक है, जर्मनी, इटली, इन सब देशों में फैल गई। अब देखिए सभी देशों में उद्योग लग गए, सभी देशों में माल तेजी से बनने लगा, सभी देशों में माल बहुत ज़्यादा उत्पादित होने लगा। अब माल तो उत्पादित इतना हो गया कि वो जो जनसंख्या थी वो खपा नहीं पा रही थी वो माल, इतना ज़्यादा माल का प्रोडक्शन हो गया। तो अब वो जो अतिरिक्त माल है वो कहाँ जाएगा? मशीन तो देखो, एक कोई चीज़ मान लो मशीन में कोई चीज़ निकालनी है तो वो बहुत ही लार्ज स्केल पर वो चीज़ निकलती है। मशीन से तो फटाफट, मतलब एक आदमी एक हाथ से काम कर रहा है उसको कितना समय लग जाता है, और एक मशीन उसी चीज़ को फटाफट बना रही है। तो क्या हुआ कि माल तो बहुत ज़्यादा बन गया लेकिन उसकी खपत हुई नहीं, यानी जनसंख्या इतनी भी नहीं थी कि वो माल को खपा सके। तो ऐसे में ज़रूरत पड़ी बाज़ारों की, जहाँ पर उस माल को बेचा जा सके। अब बाज़ार जनरली क्या होता है कि आसपास देखा जाता है बाज़ार क्या है। अगर आप पुर्तगाल और स्पेन को देख लो तो पुर्तगाल और स्पेन तो बिल्कुल बॉर्डरिंग जो है कंट्रीज़ हैं। स्पेन और फ्रांस के बीच में बॉर्डर है, फ्रांस और जर्मनी के बीच में बॉर्डर है, ठीक है, जर्मनी और स्विट्ज़रलैंड, चेकोस्लोवाकिया, मतलब कहने का अर्थ ये है कि ये जो देश थे इन सभी में औद्योगिक क्रांति आ चुकी थी, सभी में सरप्लस माल था। तो एक देश दूसरे इन देशों में माल नहीं बेच सकता था। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी उसके पास माल बना पड़ा है। मान लो इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति आई, ठीक है, इंग्लैंड वाले ये सोचने लगे कि भाई हम स्पेन में माल बेचेंगे, स्पेन में भी तो आई हुई है, वहाँ भी माल एक्स्ट्रा पड़ा है, तो वो माल कहाँ जाएगा? Naturally they will look for other countries, यानी एशिया अफ्रीका की जो कंट्रीज हैं जहाँ पर इतनी जनसंख्या है कि उस माल को खपा सके। तो बाज़ारों की आवश्यकता पड़ गई। बाज़ारों की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए उपनिवेशवाद हुआ। तो ये जो हमने कारण पढ़े हैं ये साम्राज्यवाद के आर्थिक कारण पढ़े हैं। अब हम पढ़ेंगे सामाजिक और धार्मिक कारण। आप शायद सोच रहे होंगे कि सामाजिक और धार्मिक कारण क्या हो सकते हैं। पहला कारण हम पढ़ेंगे ईसाई धर्म का प्रचार या ईसाई धर्म प्रचारकों का योगदान, रोल ऑफ क्रिश्चियन मिशनरीज। आपको मैंने फर्स्ट सेमेस्टर से ही बताया है कि जो हिंदू धर्म है, हिंदू धर्म को छोड़कर बाकी जितने भी धर्म हैं वो सब प्रचारक धर्म है। Every religion is a proselytizing religion. जितने भी धर्म हैं, जैसे आप बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ठीक है, इस्लाम धर्म, ईसाई धर्म, यानी ये लोग अपने धर्म का प्रचार करते हैं और इनका ये प्रयास रहता है कि अधिक से धरती पर अधिक से अधिक लोग इनके धर्म में परिवर्तित हो जाएं, चाहे वो ईसाई धर्म हो चाहे वो इस्लाम धर्म हो। तो यहाँ हम बात करें ईसाई धर्म की। अब इंग्लैंड में ईसाई धर्म, यूरोप के सारे देशों में ईसाई धर्म था, ठीक है। अब ईसाई धर्म का प्रचार करने वाले जो लोग हैं ना, उनको बोला जाता है मिशनरी, ठीक है। आपने नाम सुने होंगे मिशनरी स्कूल, जैसे सोनीपत में होली चाइल्ड स्कूल है, सेंट जूड स्कूल है, होली फैमिली स्कूल है, ये सब मिशनरी स्कूल है, ईसाइयों के स्कूल हैं, ठीक है। तो क्या है कि जो यूरोप के जो ईसाई मिशनरी थे उन्होंने अपने धर्म का प्रचार पूरे विश्व में करना चाहा। तो जब नए व्यापारिक मार्गों की खोज हुई तो ये ईसाई मिशनरी भी उन खोजकर्ताओं के साथ में चले जाया करते थे धर्म का प्रचार करने, करने के लिए। इन्हें लगता था कि जहाँ ये जाएंगे वहाँ पर लोग मिलेंगे, लोग मिलेंगे तो उनको वो उन लोगों को धर्म के बारे में बताएंगे, ईसाई धर्म के बारे में। जैसे एक खोज करता था Marco Polo, he was an Italian traveller. जब वो चीन गया तो ईसाई मिशनरी भी उसके साथ में गए, ठीक है।
इसी प्रकार ईसाई पादरी जो होते थे, चर्च के जो धर्माध्यक्ष जिन्हें बोलते हैं, ईसाई पादरी भी चीन गए। चीन की राजधानी पेकिंग में, उस समय पेकिंग राजधानी थी, उसमें बाइबल का उन्होंने तातारी भाषा में अनुवाद किया, मतलब चीनी भाषा में अनुवाद किया और भारी संख्या में लोग इस लोगों को ईसाइयत में परिवर्तित किया, यानी ईसाई धर्म में परिवर्तित किया। इसी प्रकार अफ्रीका में प्रचार के लिए बहुत से मिशनरी गए, वहाँ भी लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित किया। एशिया में देखिए कितना प्रचार हुआ। अगर हम देखें इंग्लैंड ने भारत पर कब्जा किया था तो इंग्लैंड के मिशनरी भी भारत में बहुत अधिक संख्या में आए थे। आप देखिए जो चार्टर एक्ट था ना 1813 का एक एक्ट पास हुआ था, उस चार्टर एक्ट के माध्यम से ईसाई मिशनरी भारत में प्रवेश कर गए और इन्होंने जगह जगह भारत में ट्रैवल करके घूम घूम कर अपने धर्म का प्रचार किया। ये क्या करते थे कि ये जब भी कोई प्राकृतिक आपदा आती थी तो ये लोगों की सहायता किया करते थे और लोगों की सहायता करते करते ये लोगों को अपने धर्म में परिवर्तित कर लिया करते थे। लोभ देकर, प्रलोभन या जैसे भी जो है अधिक से अधिक लोग ईसाई धर्म में परिवर्तित हो गए। और देखिए इन्होंने एक और भारत में तो इन्होंने एक और जो है आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने खेल खेला कि इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि जो भारतीय हैं वो असभ्य हैं और जीसस क्राइस्ट ने यानी ईसा मसीह ने ईसाई मिशनरियों को ये कहा है कि तुम्हें धरती पर जितने भी असभ्य लोग हैं उनको तुम्हें सभ्य बनाना है। इसे कहते हैं श्वेत व्यक्ति का भार, वाइट मैन्स बर्डन, कि श्वेत यानी गोरे व्यक्तियों का ये कर्तव्य है कि वो काले और असभ्य लोगों को सभ्य बनाए। ठीक है, तो ये आप कह लें कि दलील देकर, ये बातें फैलाकर ईसाई मिशनरियों ने भारत में और भारत क्या एशिया के बहुत से अन्य देशों में, अफ्रीका में अपने धर्म का प्रचार किया और ये जो है साम्राज्यवाद का एक कारण भी बना। अफ्रीका में लिविंगस्टोन नामक एक इंग्लैंड का व्यक्ति था जिसने अफ्रीका में ईसाई धर्म के प्रचार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो इस प्रकार से इन उपनिवेशों में भारत, इन उपनिवेशों में जैसे भारत है उपनिवेश, इनमें ईसाई मिशनरियों ने साम्राज्यवाद लाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। इसके बाद अगला पॉइंट हम लेंगे शिक्षा का प्रसार।
तो देखिए, अफ्रीका और एशिया के अनेक देशों में साम्राज्यवाद को बढ़ावा देने के लिए आधुनिक शिक्षा और अंग्रेजी भाषा की भूमिका महत्वपूर्ण थी। आप ये देखिए कि यूरोप के देशों के लिए भारत में आना या अफ्रीका में जाना एक बहुत बड़ा लैंग्वेज बैरियर क्रिएट करती थी। अब इस जो इंग्लैंड के लोग, मतलब जो यूरोप के लोग हैं, वो भारतीय भाषाओं से अनभिज्ञ थे और वो अफ्रीकी भाषाओं से अनभिज्ञ थे। तो उन्होंने क्या किया कि एक अपनी जो भाषा है, यानी अंग्रेजी भाषा, और अपना जो, अपनी जो शिक्षा है उसको इन उपनिवेशों में लागू किया। जैसे भारत की अगर हम बात करें तो 1835 में अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा लागू हो गई थी। तो इसने भी संपर्क का एक माध्यम बनाया। इसके कारण भी साम्राज्यवाद का विकास हुआ कि लोग संपर्क में आए, ठीक है, और उपनि ये जो इंग्लैंड, जो यूरोप के लोग थे, ये इन उपनिवेशों में अपना वर्चस्व स्थापित करने में सफल हुए। जब भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त हुई तो इनकी सोच भी बदली, ठीक है, ये भी ईसाइयत की तरफ, ये भी यूरोप की तरफ आकर्षित हुए। तो इसने उपनिवेशवाद में और साम्राज्यवाद में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। इसके बाद लास्ट पॉइंट आज हम लेते हैं इसका, वो है उग्र राष्ट्रीयता। तो देखिए, साम्राज्यवाद के विकास में उग्र राष्ट्रीयता की भी भूमिका महत्वपूर्ण थी। अब ये जो एशिया और अफ्रीका के देश थे, इनमें तो राष्ट्रीय एकता का अभाव था, आप जानते हैं। जैसे भारत है, राष्ट्रीय एकता नहीं थी यहाँ पे, राष्ट्रीयता की भावना का अभाव था। और जो ये जो देश थे, यूरोप के जो देश थे, इनमें उग्र राष्ट्रीयता थी, एक्सट्रीम नेशनैलिटी थी। इन्हें यह था कि हमें अपने राष्ट्र को नंबर एक दिखाना है, नंबर एक बनाना है हमें, और हमें ज़्यादा से ज़्यादा उपनिवेश प्राप्त करने हैं। उस समय ये बात हो गई थी कि जिस देश के पास ज़्यादा उपनिवेश होंगे, इसका मतलब वो देश जो है सबसे शक्तिशाली देश है। और आपस में स्पर्धा शुरू होगी, कंपटीशन शुरू हो गया इन देशों में। तो इस स्पर्धा के चलते इंग्लैंड, जर्मनी, रूस, बहुत से देशों ने साम्राज्यवादी नीति को अपनाया। वो चाहते थे कि विश्व के मानचित्र में सबसे शक्तिशाली देश उनका बने, ठीक है। तो इसके कारण यूरोपीय देशों ने साम्राज्यवाद पर जोर दिया। बाकी जो पॉइंट्स हैं और बाकी जो राजनीतिक कारण बचे हैं इसमें, वो फिर हम अगली क्लास में लेंगे। Thank you.